असलाम लेकुम गाइज, वेलकम टू बाइक मेन अफिके, आज की जो मारी वीडियो है, वो है टॉप थ्री फास्टेस्ट बाइक्स इन वन फिफ्टी सीजी काडिगरी, तो आज हम उन तीन बाइक्स के बारे बात करेंगे, पहले हम बात करेंगे, पहले हम बात करेंगे नमबर त्री फिर नमबर टू फिर नमबर वन, और मैंने तीन बाइक्स को रखा है, तो नमबर त्री पर कौन है, नमबर टू पर कौन है, तो सबसे पहले नमबर त्री से स्ट करते हैं तो बेना वेस्ट किये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं कि आइस नंबर थ्री पर मैंने जिस बाइक को रखा है वह रोट पिंज वीगो 150 से कि रोट पिंज वीगो 150 काफी लोगों ने जो मेरे सब्सक्राइबर जानों ने इस्तमाल किया हुए और उनको पता होगा कि यह बाइक कितना फास्ट है रोट पिंज वीगो एक चाइनीज ब्रेंड है बैसिकली यह एक रेप्लिका बनाया गया था बाइ रोट पिंज वीगो और यह कॉपी किया था डर्बी से डर्बी ETX 150 जो है वो ओरिजिनल बाइक था और उसकी कॉपी बनाया थी रोट पिंज वीगो ने और बैसिकली रोट पिंज ने और नाम दिया था वीगो तो इस बाइक की जो कॉलिटी है वो बाकी चाइनीज बाइक से बहुत डिफरेंट और बहुत अच्छी है अगर आप इसकी कॉलिटी कंपेर करेंगे बिल कॉलिटी और पेंट कॉलिटी अगर आप कंपेर करेंगे बाकी जो 150 CC बाइक से जो चाइनीज 150 CC हैं उनसे अगर आप कंपेर करेंगे तो आपको कंपारिटिवली बहुत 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 अच्छी है parts availability इस बाइक का एक issue है वो अभी तक चल रहा है जब से बाइक launch हुआ था और अभी तक parts का जो issue है वो चल रहा है और parts के अलावा अब तो बाइक आपको new भी नहीं मिल रहा कुछ showrooms पर खड़ा है new लेकिन वो पुराना stock खड़ा है 2019 का 2020 का stock खड़ा है वो और कोशिश कर रहे हैं कि वो बेज दें 2022 का करके पर लोग बेच रहे हैं इसको हलाकि इसकी original price अगर आप website पर चेक करते हैं by roadpins तो roadpins ने ये mention किया हुआ है कि original price जो है वो है डाई लाग रुपए डाई लाग रुपए है roadpins वीको की price लेकिन शोरूम पे जहां पर ये आपको new खड़ावा मिल रहे है वो इसको 350,000 तक भी बेच रहे हैं उसकी reason basically ये है कि पीछे से निया स्टॉक आनी रहा तो प्राना स्टॉक वो फिर नई price के साथ खुदी नई price के साथ बेच रहे हैं अपना on वगयरा सब कुछ रखके और फिर वो इसको बेच देते हैं बरहाल हम speed की तरफ थे तो जहां तक इसकी top speed का तालोग है तो इस bike की आपको top speed मिल रही है 130 km पर और 125 तक तक तो मैंने personal भगाया इसको और 130 तक इस bike की claimed है top speed 130 से ओपर भी कुछ लोग गई हैं लेकिन mostly लोगों को जो top speed मिली है इस bike के अंदर वो है 130 तक और 130 एक बुरी speed नहीं है बहुत अच्छी speed है 1500 CC के लिए जहां तक इसके engine का तालोग है तो इस bike का जो engine है यह है 4-stroke single cylinder overhead camshaft engine engine overhead camshaft होने की वेज़े से bike vibrations कम produce करता है बनिसबत overhead valve engine के तो आप थोड़ सा comfortable पर रहते हैं इस bike के अंदर इस bike के अंदर बलेंसर नहीं है सिरफ bike के अंदर जो engine के टेकनलोजी है वो है overhead camshaft और इसके लावा bike के अंदर आपको carburetor system मिलता है इस bike के अंदर Ef5 system नहीं है और इसके लावा बाइक के अंदर जो आपको carburetor मिल रहा है वो simple है इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं अपने second bike की तो मैंने second वेजिस bike को रखा है वो है सुजुकी GS 150 Special Edition या सिंपल कर लें आप स्पेचल एडिशन कर लें तो सुजुकी का GS 150 है ये Most Powerful Engine in 150cc का डिगरी इसको कहते हैं इसको 150cc में Powerful Engine मिला हुआ है अब Powerful होने के विए से इस बाइक को एक Edge मिल जाता है इस बाइक को आप टोरिंग के लिए Easy use कर सकते हैं क्युक्ग तोरिंग में Most Powerות की जूरत होती है तो Power इस बाइक के अंदर आपको मिल जाती है इसे विए से i ज़ोग इस बाइक कोरींग के लिए इस्तमाल करते है लोग हो इसे बाइक एंजिन की बाद कर लेते हैं कैम अब है उसके लावा इस पाइक के अंदर आपको कारेटर मिल रहा है वह सिंपल कारेटर जो así रोब द्रहा है जो सुजुकी जी आशा-उस वह बंटर आ श्रेर सुदार वह अंदर संय आपको सिंपल कारेटर दिया गया है और अगर में भ nuestro dow 5-2 sqpid की बात करें तो मिटर तो इस बाइक का 120 तक है लेकिन यह 120 तक बहुत जल्दी चल जहता है और 120 से उपछा बाइक 120 तक तो इसका मिटर वैसे बडिया गया लेकिन एक 120 बीस बॉपर ही जाता आ तो क्योंकि analog meter है जो आपको Vigo मिल रहा है उसके अंदर digital meter है तो वो exactly speed आपको बता देता है कि कितनी speed पर bike चला गया है तो इसी वह से लोग फिर 130 तक claim कर लेते हैं लेकिन इस bike के अंदर आपको analog meter मिल रहा है और है भी 120 तक तो हम claim नहीं कर सकते हैं कि इसके उपर कितना गया है तो इसी वह से मैं आपको confirm नहीं बता सकता कि कितना गया है लेकिन 125 तक तो speed है 125 तक लाजमी गया है यह bike 130 तक भी गया होगा लेकिन क्योंकि analog meter है तो नहीं पता जल सकता अब अगर आप side by side वीगो के साथ इस bike को भगाएंगे तो क्योंकि इस bike की torque जादा है तो इस वह से यह bike शुरू में निकल जाएगा और टकर देगा वीगो इस bike से आगे ने निकल सकेगा वीगो इस bike की पिछ जादा reliable होता है वो जादा लाइफ उसकी जो life span होता है वो भी जादा होता है तो सुजुकी को इस वह से एक edge मिल जाता है तो second number मैंने इस bike को इस वह से रखा है अब हम बाते हैं अपने first bike की तरफ तो first मैं मैंने इस bike को रखा है वो है Benelli TNT 150i अगर हम Benelli की बात कर लें तो Benelli इन दोनों बाइक से बिल्कुल मुक्तलिफ है अगर आप लोग compare करें दोनों बाइक के साथ तो naked look है इस bike की इसके इलावा इस bike की price भी बहुत जादा है इन दोनों बाइक से इस bike के अंदर जापको features मिल रहे हैं वो भी बहुत अच्छे मिल रहे हैं दोनों बाइक की खेंग और इसके लाबाँ इस उन्हीं कि अदर ज आको digital मिल रहे हैं वो ग कंपलीट मिल इसे इस तरह हैं कि इसका जो आर पीम हो सब्सक्राइल मगर बनेंधर अवर वगरल बाइल हम आते हैं कि तरफ तो बनैली अन्टीं वान tutti ऑफ स्पीड मिल रही है वह 125-130 km पुर और तक है 135 तक भी कुछ लोग लेकर गए हैं लेकिन 130 तक मैक्सिमम है इस पाइक एंदर रेव लिमिटर इंस्टॉल्ड है रेव लिमिटर होने की वैसे बाइक जो है वह एक हदूत तक आप रेफ कर सकते हैं इससे जादा आप इस पाइक को भी उमीद है चला जाएगा लेकिन रेवलिमिटर होने की वैसे बाइक 130 या 135 तक मैक्सिमम चला जाता है इससे उपर नहीं जाता बाइक अब लोग कह रहे होंगे कि यह भी 130-35 तक तो आपने इसको नमबर वन पर क्यों रखें तो नमबर वन पर इसको रखने की रीजन है इ है कि बाइक के अंदर 12-12 हैं 14 हॉर्सपार होने के वह से बाइक जो है वह टॉर्क मे म क्पर पर दिश करता है URL स्था करता है और अउर्सपार क्यों इस ब्तूर स्बधै अ숙र किशिव cage with gs के सथ हैं गर वीग को और ये इस ऊज़रा निकल जाएगा और इसको को क्रीब के अंदर है अशा जहां तक सुजुकी गिक्सर की बात है तो सुजुकी गिकसर का वेड़ जाता है जिसके वह बाइक अपनी टॉफ स्पीड अचीव नहीं कर पाता मगर उस पाइकी टॉफ स्पीड भी 120 से उपर ही है 125 तक अलमस्ट होगी इस उपर नहीं होती मैक्सिमाम 125 जिस तोक होगी क्योंकि इस वेट इतना है इस वेसे बाइक को मैंने एड नहीं किया जिन बाइक को मैंने एड किया है वह 125 से उपर चले जाते हैं यह थे मेरी आज की विडियो और यह थे तीन बाइक जिसमें नमब तरी पे था वीगो नमब टू पे जी एस नमबर वन पे था बैनली टीनटी वांफ़्टी आई अब अगर मैंने गलत प्लेस्मेंट की है बाइक की तो आप मुझे लाजमी कमेंट करके बताएं हो सकता है कि नमबर वन पे किसी और बाइक को रखना हो मैंने बनाली को रख दिया हो तो अगर यह चीज गलत है तो आप मुझे लाजमी कमेंट करके बताएं और मुझे यह भी बताएं कि नमबर वन पे किस बाइक को होना चाहिए था अचा कुछ लोग कहेंगे कि सुजुकी जी आर को अगर आप सुजुकी जी आर को कमपेर करेंगे तो आपको जी आर की टॉप स्पीड जाता लेगी सुजुकी जी आर के अंदर उन्होंने पावर को थोड़ा से रिडियूस किया है पावर रिडियूस करने के बाद उन्होंने कमफर्ट को इंक्रीज किया है अगर आप कमफर GR को एड़ नहीं किया वाइस ये थे मेरी आज की वीडियो इंशाला नेक्स वीडियो के दर मुलगात हुई तब तक के लिए स्टेबलेस्ट, अलाफिस